अब बॉर्णिंग कैपिटल बाजिटिंग सेकेंड पर स्टार्ट कर रहे हैं अचले बैने अभी रेकॉर्ड कर लिये थे तो प्रोब्लेम होगे अब साउंड सिस्टेम में साउंड यह नहीं आ रहा था तो पूरा सौप करने के पाद जब वीडियो चेक किये देखे साउंड प्रोब्लेट प्रोब्लेट में दो फॉर्मूला था एक तो इनिश्याल इंडेस्मेंट भाई सीएफटी जहां सीएफटी इस कॉंस्टेंट मतलब क्या था इन्यूफर्म और अगर भैरी करेगा तो इसकेस में डिफ्रेंट हो जाएगा काल्कुलेशन तो ऐसा यह कुस्च इन्वेस्मेंट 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 इन प्रोजेक्ट रिक्विरिंग कैपितल आउटल आउटलेव 4,50,000 तो इन्वेस्मेंट में टोटल कितना लगेगा 4,50,000 इनिश्याल इन्वेस्मेंट इन्वेस्मेंट स्टेट लाइन और इसमें स्ट 20% trade line method और tax rate 50% find करना क्या एक payback period find करना है और एक ARR दोनों ही इसमें find करना है ठीक है तो हम लोगों को दिया गया profit before tax तो tax minus करोगे और depreciation को add back करोगे CA पर दिया जाएगे तो यही टेपल बना होगे अब लोग टेपल year 1 2 3 4 5 और profit before tax is given to you यह दे दिया था profit after tax tax rate 50% है ना तो अगर यह profit before tax 100% tax 50% पे की balance पर भी तो 50% हो जाएगा तो 50% अगर tax rate 40% हो तो यह 60% लिखते है tax rate 30% हो तो 70% करते है इसमें तो 50% जग्ले हाप कर दिये तो profit after tax आ गया 80 का आदा 40, 1 लग का 50, 140 का 70, 110 का 55 और 90 का कितना 45 तो यह होगा profit after tax इसको एक पार जोड लिए इसलिए क्योंकि हम लोग को ARR के लिए average पैट चाहिए पैट आवरिज चाहिए ठीके ना ARR मेथड अभी सिखे नहीं इससे कर लेगा हम लोग तो यह सब को एड के तो टोटल कितना है टोटल के साथ डेप्रीशेशन एड बैक करोगे और स्ट्रेड लाइन तो देखते है फोड़ाग फिप्रीशेशन था इनी सियल कॉस्ट रेट अप्रेशन 20 परसंट ट्रेड लाइन तो डेप्रीशेशन कितना होता है नाइटी थाउजन हडा हर सल डेप्रीशेशन चार्ज के जाएगा तो नाइटी क्या करना है सबमें अड़ यह टो फॉन फिंटी ना ओन फॉन फॉन से टिपक्र एड गया अप कुमिल ठिवップ करोगे cumulative frequency जैसे करते थे frequency तो इसको आड़ करते जाओगे तो 130 फिर 130 प्रास 140 270 270 प्रास 160 तो 3 लाग 4 लाग 30 145 फिर आड कर लोगे 575 फिर 135 आड किये तो 7 लाग 10,000 ठीक या cumulative आ गया तो इस cumulative से क्या पता चल रहा आपको यह one year end तक return मिल गया कितना 130 two years end तक total कितना return मिला 270 company initially कितना इंबेस किया थे 450 तो कितना साल में 450 रिटरन आया तो वही तो आएगा ना payback तो देखो 450 in between आया तो इसको हम लोग initial investment यहां in between लेग लिए तो obviously यहां देखो तो obviously payback period भी three और four years between आयेगा तो इसको एक्स मान लेगा ठीक है आप क्या apply करेंगे interpolation formula apply करेंगे राइट तो यह table बनाना पड़ेगा अकर आपको CFAT differ कर रहे है भैरी कर रहे है तो इसके यह table करोगे cumulative करोगे now payback interpolation formula मैंने जो दिये थे वो formula apply किया simple interpolation formula क्या था ना जो x है इससे above value जो x आया x इससे above value minus करो x minus 3 divide by below value minus above value मतलब 4 minus 3 तो x minus 3 divided by 4 minus 3 यह left hand होगे equal to related right hand में होगा 450 minus 430 divide by 575 minus 430 यह apply करोगे interpolation formula तो इसको apply किया क्या लेकिए payback period x years देफर by simple interpolation formula x minus 3 by 4 minus 3 equal to 450 minus 430 divide by 575 minus 430 और इसको solve किये तो x minus 3 4 minus 3 तो कुछ 1 है 1 लिखो नहीं लिखो गए की बात है और यह 20,000 आया 4,50,30 20,000 divide by यह minus किये तो आया 1,45,000 3,0 cancel तो x minus 3 is this तो x equal to minus 3 of which it plus हो गया और इसको divide किये तो 0.138 आया तो x equal to 3.138 तो payback period मिल गया आपको कितना years हो गया 3.138 years तो payback period calculation करने के लिए दो condition हो गया अगर constant CFAT तो initial investment by CFAT और CFAT differ कर रहे भारी कर रहे तो cumulative करोगे initial investment देखो कि कहां कौन सब slab में आया कौन सब route में आ गया between तो उसके बाद interpolation apply कर लोगे ठीक है अब ARR का formula ARR का formula मैंने दिये थे last day कि average pat इसमें pat देखना होगा not अपको यह नहीं देखना कि average CFAT average pat by average investment into 100 तो average pat क्या होगा average pat तो हम लोग देखो कि summation of pat pat का summation कितना है था 260 तो 260 को 260 को divide कर दे 5 years से तो कितना 52 years 52,000 और average investment का formula यह था initial investment plus scrap by two plus working capital working capital है तो add करोगे नहीं दिया तो छोड़ दोगे scrap नहीं है जिरो लिख लोगे लेकिन initial by initial by initial plus scrap by two initial four लग 50 दिया था scrap value है नहीं 0 by two plus ने तो 450 by two कितना 2 लग 25,000 तो हम लोग को average pat मिल गया average investment मिल गया तो formula में put कर दिये 52,000 average pat investment टू लग 25,000 into 100 percentage कर में से आता है कितना 23.1 years ठीक है न तो यह होगी आपका question solve solution of question number question number क्या था 3 ठीक है तो इसमें ARR calculation भी हो गया और payback period भी calculation हो गया ऐसा यह question और solve किये थे question number 4 एक बार 4 देखते क्या दिया है easy questions payback period find करना है compute payback period of a project from the following एक project का payback period find करना है और 2006 में भी आया था और 15 में भी आया था फिप्टीन में थोड़ा amount change कर दिया four times most probably add कर के कर दिया था तो 2006 का एक question है क्या दिया year assets का life five years और book value book value मतलब assets of fixed assets 1000 में सभी figure depreciation charge करने के बाद चुर फास्ट एरे में कितना 90 सेकेंड यरे में 20 assets का value यह दे दिया है पैड भी हर सल का कितना दे दिया तो हम लोगो CFT की चाहिए CFT के लिए क्लिए करोगे पैड के साथ depreciation add back करोगे तो depreciation कितना इसमें देखो book value आपना डेप्रिशन फास्ट एर में कितना 90 सेकेंड यर में 80 तो decrease कितना 10 तो depreciation 10 था फिर 80 से 70 मतलब कितना हो गया 10 76 10 60 50 10 तो अलाइज 10 10 जिक्रीज मतलब स्ट्रेट लाइन में तर था 10 रूपीज तो depreciation 10 थाउजंड ये मिल गया और तो initial investment कितना था एक साल बात तो इसमें 10 और depreciation add back करोगे cost आज जाएगा 100 ठीक न तो original cost कितना था initial investment 100 थाउजंड वन लाग और वन लाग कर 10 परसेंट 10 थाउजंड लेसके 90 फिर सेके टेनेट लेसके 80 and so on clear तो इसमें भी payback period find करना क्या करोगे वह टेबिल कर लोगे मैंने कर चुके थे recording का प्रब्लिम था इसलिए फिर कर रहे है तो year 12345 ठीक है ना पैट दे दिया था यह दिया था 20 22 24 26 and 28 ठीक है यह पैट भी दे दिया था आपको और depreciation हम लोग calculation किये ना भी कितना है था 10 तो depreciation 10 इसमें back कर लेंगे depreciation कैसे आया वह आप दिखा सकते हो 90 minus 80 equal to straight line है ना always different हो था था थे column depreciation लिग लेते है equal to 80 minus 70 equal to 10 तो 10 इसमें add back कर रहे है 20 प्लस 10 30 22 प्लस 10 24 प्लस 10 26 प्लस 10 28 प्लस 10 तो हो गया CFET और भारी कर ले ना तो क्या करोगे cumulative CFET कर लोगे तो cumulative में 30 30 प्लस 32 62 62 प्लस 34 96 प्लस 36 132 प्लस 38 इस 170 ठीक है ना अब initial investment initial investment कितना था जब year end में 90 फास्ट year end और depreciation 10 अलोई तो 100 था ना तो initial investment 100 इन बीट्वीन आ गया तो payback period भी इन बीट्वीन आजेगा 3 4 बीट्वीन एक्स माल लिए आप ओई simple formula simple interpolation formula फिर apply कर दिए तो by simple interpolation क्या हो रहा था फिर एक बार देखो x-3 divided by 4 minus 3 equal to 100 minus 96 by 132 minus 96 ठीक है ना x-3 by 4 minus 3 equal to 100 minus 96 by 132 minus 96 और x-3 divided by 4 minus 3 वहाल लिख नहीं लिखे 100 minus 96 कितना 4 और यह divide किये तो कितना है 36 तो cancel करने से 9 अगया 1 by 9 तो x equal to minus 3 plus 3 plus 1 by 9 होता है 0.0.11 तो x equal to 3.11 years तो payback period of this machine कितना हो गया 3.11 years तो यह हो गया आपका question number 4 और एक question हम solve करेंगे और इस question के बाद इस question के बाद हम लोग next non-discounting technique हो जाएगा तो फिर discounting technique सिखेगे यह question number 6 up to 6 आपका non-discounting technique है इसके बाद जो question हम देंगे वो आपका discounting technique ठीक है प्रभबली आपका question 6 तक ही दिये थे यह बाद फिर देग लेंगे हम यह question 6 में आ जाते है आप 5 अप ARR है यह आप लोग करोगे एजी है यह ट्राइग करोगे आप लोगे 6 2016 जिर्मर का question B company is considering the purchase of one of the following two following machines दो मेशीन है मेशीन मेशीन बी इसमें कमपानी एक मेशीन भाई करना चाहते है और relating data information दे रहे आपको cost दोनों में same है life भी दोनों का same है लेकिन pat mission A इसमें first year 30 second या तिन साल दिया था ना 50 or 40 और mission B में 20, 80, 40 और pat दे दिया तो मतलब आपको ना depreciation calculation करना है ना कुछ टेक्स कुछ नहीं देखना है पैट दे दिया तो इसी को भारिज फाइंड कर लोगे आ जाएगा तो अब यह question question 6 देखो इसमें ARR मिथट से कौन सा मेशन करें दोगे यह पूछा था तो यहर 123 मेशन 1 का पैट दे दिया है मेशन 2 का भी पैट दिया तो इसमें तो कुछ calculation करना है नहीं इसको जोड ली इसको जोड ली है summation of pet आ गया ना तो average pet क्या होगा इसको number of year से divide करो 130 by 3 is 40,000 140 by 3 is 46,667 ठीक है ना अब क्या देखना average investment average bet होगे average investment formula क्या होता है initial investment plus scrap divided by 2 plus add क्या करते working capital तो यह आपका दोनों मेशन के लिए for each machine दोनों में initial था 1 like scrap value nil था तो यह दोनों add कि दिवाइड by 2 50,000 working capital 0 तो 50,000 इच ठीक है ना दोनों में same value था cost और life भी इसलिए scrap value 0 था तो दोनों में same अपका average investment आ गया तेफोर ARR equal to ARR का formula क्या है average bet by average investment into 100 तो average bet कितना है 40,000 first machine का investment कितना 50 into 180 percent mission भी average bet by average investment into 146,667 divided by 50,000 into 100 यह होगे कितना 93.33 percent तो यह दोनों में ARR fine हो गया accounting rate of return यह average rate of return अब कौन सा mission इनको खरिदना चाहिए जिसमें greater ARR मतलब ARR जिसमें ज्यादा है return rate ज्यादा है उसी को invest उसी में invest करना चाहिए since mission B ARR is more तो ARR of mission B is maximum therefore the company should accept mission B A होगे आपका answer ठीक है तो यह मेरा मतलब पहले हो कर लिए थी recording mistake था फिर आप लो इसको देख लोगे next video जो लोड करेंगे इसमें discounting technique सिखेंगे उसमें बहुत सारे method है सिखेंगे